Now students, question number 10, what can you say about the motion of the of a body if its steam if its speed time graph is straight line parallel to time axis? Okay, तो ये देखिए, ये टाइम है, टाइम एक्सेस है, यहाँ टाइम चल रहा है एक्स एक्सेस पर, ओके, और यहाँ वाई एक्सेस पर स्पीड चल रही है। अब इन्होंने हमसे क्या बोला है कि जो स्पीड टाइम ग्राफ है, ठीक है ना, वो कैसा है, पैरेलल टू टाइम एक्सेस है, ठीक, यानी कि ग्राफ ऐसा कुछ होगा। अब ऐसा कुछ होने का ये मतलब है, बताता हूं मैं आपको, ये ऐसा कुछ कह रहा है, ये टाइम है और यहाँ स्पीड है, ओके। तो ये देखिए, ये ऐसा ग्राफ आ रहा है, ठीक, कलर चेंज कर देता हूँ, ये ग्राफ है आपका येलो कलर से जो दिखाया है, ठीक है, ये पैरेलल है टाइम एक्सेस के, ठीक, ये ग्राफ है स्पीड टाइम ग्राफ ऐसा। तो इसका क्या मतलब है, अब इसका मतलब समझने के लिए आइए मैं आपको बताता हूँ। मान लीजिए कि ये वन है, ये टू है, ये थ्री सेकेंड, ठीक है, <coughs> आई एम सॉरी, ये five second and so on to, ठीक, यहाँ वन मीटर पर सेकेंड, यहाँ टू मीटर पर सेकेंड, और यहाँ स्पीड थ्री मीटर पर सेकेंड, और यहाँ फोर मीटर पर सेकेंड, यहाँ फाइव मीटर पर सेकेंड, ठीक, स्पीड चल रही मीटर पर सेकेंड में और टाइम चल रहा है आपका सेकेंड में, ठीक। नाउ अब मान लीजिए किसी ऑब्जेक्ट को आप, ये देखिए एक टेबल बनाते हैं यहाँ पे, ये टाइम है, ये टाइम है और यहाँ ये स्पीड है, ठीक। Time t is equals to zero पे आपने देखा जब टाइम स्टार्ट हुआ, यहाँ time t is equals to zero पे, तो उसकी स्पीड कितनी, एस का मतलब स्पीड, ठीक, उसकी यहाँ स्पीड लिख लो, स्पीड, ओके, स्पीड, तो उसकी स्पीड फाइव मीटर पर सेकेंड है। वन सेकेंड पे देखा तब भी उसकी स्पीड फाइव मीटर पर सेकेंड है, टू सेकेंड पे देखा तब भी उसकी स्पीड फाइव मीटर पर सेकेंड है। तो आप क्या देख रहे हो कि वन सेकेंड पे भी स्पीड कितनी है, five metre per second, two second पे भी स्पीड कितनी है, five metre per second, three second पे भी स्पीड कितनी है, फाइव। तो पॉइंट्स आपको क्या मिलेंगे, ग्राफ प्लॉट करना आता है ना, one comma five, one comma five, फिर आपको मिलेगा टू कॉमा फाइव, फिर आपको मिलेगा three comma five and so on to, ठीक है। वन सेकंड पे स्पीड फाइव, टू सेकंड पे स्पीड फाइव, थ्री सेकंड पे स्पीड फाइव, ये देखिए फोर सेकंड पे स्पीड फाइव, फाइव सेकंड पे स्पीड फाइव। तो इस तरीके से ये एक ऐसा ग्राफ आएगा, ये speed time graph X axis के क्या है, पैरेलल है, टाइम एक्सेस के पैरेलल है। तो यहां पर आप क्या देख रहे हो, इसकी स्पीड कांस्टेंट है, इसकी स्पीड क्या है, कांस्टेंट, स्पीड ही नहीं चेंज हो रही है इसकी। और ये यूनिफॉर्म motion का क्या एग्जांपल है, यस एग्जांपल है। क्यों? क्योंकि ये इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है, सही है ना, इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल डिस्टेंस भी ट्रेवल कर रहा है, क्योंकि भाई इसकी स्पीड कितनी फिक्स हो गई, फाइव मीटर पर सेकंड, यानी कि हर एक सेकंड में फाइव मीटर का डिस्टेंस ट्रेवल करता है। तो इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम यानी कि हर एक वन सेकंड में इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है, तो यूनिफॉर्म motion का एग्जांपल तो है ही है। साथ में यहां पर इसको देख के हम बोल सकते हैं कि इसकी स्पीड क्या है, कांस्टेंट स्पीड है, ठीक। और याद रखिएगा जब भी स्पीड कांस्टेंट होगी, ठीक, स्पीड में कोई चेंज ही नहीं हो रहा है, ठीक, तो आपका एक्सेलरेशन कितना होगा, जीरो, क्योंकि एक्सेलरेशन क्या होता है, चेंज इन वेलोसिटी या चेंज इन स्पीड आप बोल सकते हो, क्योंकि जब motion स्ट्रेट लाइन में होता है तो जो उसकी वेलोसिटी होती है वही स्पीड होती है। तो स्पीड कांस्टेंट है यानी कि वेलोसिटी कांस्टेंट है, ठीक। motion इन स्ट्रेट लाइन मान के चल रहे हैं हम, आपके सिलेबस में motion इन स्ट्रेट लाइन है ना। मान लो कोई बॉडी ए पॉइंट से बी पॉइंट की तरफ जा रही है ऐसे, बस सिंपल इस तरीके से, ओके। तो motion इन स्ट्रेट लाइन हो रहा है, एक ही डायरेक्शन में हो रहा है, डायरेक्शन नहीं चेंज हो रही है, यानी कि वेलोसिटी भी कांस्टेंट है, यानी कि वेलोसिटी भी नहीं चेंज हो रही है, ओके।
तो यहाँ पे एक्सेलरेशन कितना होगा? ज़ीरो, क्योंकि एक्सेलरेशन क्या होता है? Change in velocity, change in velocity हो ही नहीं रहा है तो एक्सेलरेशन ज़ीरो। तो याद रखिएगा जब speed time graph X axis के पैरेलल आ जाए तो ये किसको दिखाता है? कांस्टेंट स्पीड को दिखाता है। नंबर वन, दो बातें हैं जो कि आपको यहाँ याद करनी है इस ग्राफ में। क्या? एक तो कांस्टेंट स्पीड को ये दिखाता है और दूसरा एक्सेलरेशन यहाँ कितना होता है? ज़ीरो होता है, याद रखिएगा। अब कुछ लोग सोच रहे होंगे एक्सेलरेशन ज़ीरो क्यों होता है, मैंने एक तो बता दिया स्पीड वेलोसिटी में चेंज नहीं हो रहा है। दूसरा ग्राफ से देख सकते हो आप, स्पीड टाइम ग्राफ का जो स्लोप है, लास्ट क्वेश्चंस में मैंने आपको बताया था स्पीड टाइम ग्राफ का स्लोप क्या बताता है? एक्सेलरेशन को बताता है। और यहाँ पर स्लोप कितना है? ज़ीरो है। क्यों सर? स्लोप क्या होता है सर? स्लोप क्या होता है? स्लोप होता है एक्स एक्सिस के साथ कितना एंगल बना रहा है। ये जो ग्राफ है speed time graph, X axis के साथ कितना एंगल बना रहा है, ये स्पीड है, ठीक है। तो ये जो ग्राफ है ये तो एक्स एक्सिस के साथ कुछ एंगल ही नहीं बना रहा है। टू लाइंस अगर पैरेलल होती है उनके बीच में एंगल जीरो होता है, याद रखिएगा। टू लाइंस अगर पैरेलल होती हैं उनके बीच में एंगल कितना होता है? जीरो, यानी कि यहाँ पे स्लोप कितना है? जीरो है। एंगल जीरो का मतलब एंगल ही तो स्लोप को बताता है, ये स्लोप होता है ऐसे, ठीक। तो यहाँ एंगल, या फिर आप बोल सकते हो क्योंकि यहाँ पे स्लोप क्या है? जीरो है, क्योंकि लाइंस आपस में पैरेलल है। ये देखिए ये जो ग्राफ है ये टाइम एक्सिस के पैरेलल है, तो स्लोप हो गया जीरो। अब स्लोप जीरो, स्लोप किसको बताता है? स्पीड टाइम ग्राफ का स्लोप किसको बताता है? एक्सेलरेशन को। तो एक्सेलरेशन क्या हो गया? जीरो। इतनी बातें मैंने आपको बता दी आपके नॉलेज के लिए, इसको आप डाइजेस्ट करिए, कॉपी में नोट करिए। और सॉल्यूशन में तो बस आपको सिंपल यही बताना है कि speed time graph is a straight line parallel to the time axis, then the body is moving with a constant speed. और एक्सेलरेशन के बारे में यही पूछ लेता तो बोल देते हैं एक्सेलरेशन कितना होगा? जीरो होगा। ओके, नोट कर लीजिए।